आज मैं बनाने जा रही हूँ एक stuffed paratha और एक बहुत ही लजीज टेस्टी चटनी की रेसिपी और वो मैं किसके लिए बना रही हूँ? आज मैं नाश्ता बिल्कुल अपने लिए बना रही हूँ। आज मैं अपने आप को importance दूँगी। मैं housewife हूँ, लेकिन अपने आप को importance देना जानती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने लिया है एक कप आटा। नाश्ता ज़्यादा लोगों के लिए नहीं बनाना है, इसीलिए एक कप लिया है। आप ज़्यादा भी ले सकते हो, उसमें नमक डालेंगे और थोड़ी सी अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे। अजवाइन हमेशा क्रश करके ही डालें, उसे फ्लेवर अच्छा आता है। इसमें हाफ़ टेबल स्पून घी डाल देती हूँ, जिससे पराठा जो है बहुत ही क्रिस्पी होता है, सॉफ्ट होता है मोइन से। और यहाँ पे मैं पानी के साथ इसका डो तैयार कर लूँगी। डो कैसा बनाना है? डो बिल्कुल जैसी हम रोटियाँ बनाते हैं, सॉफ्ट वैसा ही रहेगा। और ये नाश्ता इतना टेस्टी है कि आप एक बार बनाएँगे तो हमेशा ये नाश्ता बनाएँगे और बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाता है। तो यहाँ मैंने डो को लगा दिया और मेरा आदत क्या है ना, डो को लगाने के बाद मैं इसे थोड़ा पानी लगा के रेस्ट करने के लिए दे देती हूँ, ज़्यादा इसके साथ बॉक्सिंग नहीं करती हूँ। अब चलिए मैं सबसे सीक्रेट रेसिपी शेयर करती हूँ चटनी की, जो चने दाल की है। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा चना दाल लिया हुआ है, जो कि होगा एक मुट्ठी के अराउंड, और यहाँ कच्ची केरी लिया है, दो हरी मिर्च और लहसुन लिया है। तो सबको मैं डाल दूँगी जार में और इसी की चटनी बनाएँगे। और ये चटनी इतनी लजीज होती है कि आप किसी चीज़ के साथ भी खा सकते हैं, चावल, दाल, इडली, डोसा सब के साथ। तो ये चटनी में डालूँगी मैं सबसे पहले नमक और थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल, बस और कुछ नहीं डालना है, खट्टापन वो उससे आ जाएगा। तब तक मैं करती हूँ चाय इंजॉय, क्योंकि मैं सबसे पहले सुबह सुबह लेती हूँ चाय। तो ये देखिए हमारी चटनी बिल्कुल रेडी है। इसमें पानी मैंने ऐड नहीं किया है, बिल्कुल सूखा सा चटनी बनाती हूँ मैं ये वाला, क्योंकि ज़्यादा ड्राई वाला ही अच्छा लगता है, ढेचा टाइप का टेस्ट आता है इसमें। तो ये वाला चीज़ रेडी हो गया। देखिए कितनी मज़ेदार चटनी है और पराठे के साथ इसका टेस्ट ना माइंड ब्लोइंग लगता है। तो चलिए अब पराठे की स्टफिंग रेडी करते हैं। स्टफिंग करने के लिए मैंने एक मीडियम साइज़ का ऑनियन लिया है और इसे अब मैं कट कर दूँगी। कट किस तरह से करना है, जितने बारीक आप कट कर सकते हैं वैसे कट कर दे, तो उससे क्या होगा ना, पराठा को बेलने में हमें इजी होगा। तो इसको मैंने बहुत हल्के हाथों से पतले पतले स्लाइसेस में कट कर दिया। बिल्कुल एक ही पराठा मैं चार पराठा बना रही हूँ तो उसके लिए एक प्याज जो है इनफ है। उसके बाद मैं यहाँ पे हरी धनिया पत्ते कट कर रही हूँ। तो ये ऑप्शनल है, आप तो कट है तो कट कर सकते हैं, नहीं तो छोड़ भी सकते हैं। और एक ग्रीन चिल्ली, तो ये सब तीन चीज़ें मैंने मिक्स कर दी है। और इसमें अब डालेंगे हम कुछ मसाले। मसाले क्या डालनी है, लाल मिर्ची डालनी है, थोड़ी सी धनिया पाउडर डालनी है और यहाँ पे ज़ीरा पाउडर डालेंगे। नमक अभी हम ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि प्याज में से पानी निकल जाए। तो नमक हम जब पराठों को बेलेंगे उसी टाइम इसमें ऐड करेंगे ताकि फटाफट से काम हो जाए। और ये नमक डालने वाला जो प्रोसेस था वो मेरा थोड़ा सा स्किप हो गया था, तो आप नमक डाल लें। और यहाँ पे मैं आटा देखिए हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया, जैसा हमें चाहिए वैसा रेडी हो गया है। तो अब चलिए स्टफिंग रेडी करते हैं, अपना पराठा भी रेडी करते हैं और भूख भी ज़ोरों की लग चुकी है अब। तो सबसे पहले डो ले लेंगे पेड़े बनाने के लिए। तो पेड़े हमें थोड़ा सा जो नॉर्मल रोटी बनाते हैं या पराठे बनाते हैं उसके कंपेयर में थोड़ा मोटा पेड़ा लेंगे ताकि वो जो स्टफिंग है अच्छे से हो सके और ज़्यादा पचपचा ना हो सके। तो ये हम पहले तो रोटी जैसे बेल लेंगे, आप किसी तरह से भी बना सकते हैं, जैसे आलू के पराठे बनाते हैं वैसे भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ ट्रायंगल वाले पराठे बना रही हूँ। तो ये प्याज के लच्छों को नमक डालने के बाद मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया। नमक बिल्कुल लास्ट में डाले, ये स्पेशल इंस्ट्रक्शन है, नमक बिल्कुल लास्ट में डाले। उसके बाद इसे हम पराठों के शेप में बेल लेंगे। ये आलू की सब्ज़ी के साथ या किसी भी चीज़ के साथ ये पराठा बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए हमारा पराठा बेल के बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसे हम लो फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे दोनों तरफ़ से सेकेंगे और उसके बाद इसको घी में लेके रोस्ट करेंगे। तो ये क्रिस्पी करना है हमको, इसीलिए हमें लो फ्लेम पे रखना है। तो प्याज जो होता है ना अंदर से अच्छे से पकेंगे अगर लो फ्लेम पे पकाएँगे तो। और घी में लास्ट में रोस्ट कर देंगे और दोनों तरफ़ से अच्छे से घी लगा लगा के पराठे बना लेंगे। इससे बेहतर नाश्ता और क्या हो सकता है, गर्मा गर्म प्याज के पराठे और उसके साथ चने दाल और कच्ची केरी की चटनी, ये तो और भी सोने पे सुहागा हो जाता है। तो मेरे पराठे बिल्कुल रेडी है, चटनी भी बिल्कुल रेडी है। तो आज मैं इंजॉय करने वाली हूँ मेरा मी टाइम। तो अपने आप को इसी तरह से importance दें और कभी-कभी अपने लिए भी अपना फेवरेट नाश्ता बना लिया करें। सबको अपना importance पता होना चाहिए, तभी दूसरे की वैल्यू होती है। तो ये पराठा इतना यम्मी, इतना टेस्टी लगा कि एक बार एक बाइट लेने के बाद मैं तुरंत ही दूसरा बाइट ले दी थी क्योंकि मैं कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। और चने दाल कच्ची केरी की चटनी के साथ इसका कॉम्बिनेशन और कर्ड के साथ इसका कॉम्बिनेशन माइंड ब्लोइंग था। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर ला, अच्छा लगा तो लाइक शेयर।